बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड्स, लास्ट व्लॉग तो आप लोगों ने देखा ही होगा ना, दादू जो हम लोग आ रहे थे ट्रेवल करके। अगर आप लोगों ने वो व्लॉग नहीं देखा तो जल्दी से जाएं, वो पूरा व्लॉग देखें। तो हम लोग जी यहाँ पर पहुँच चुके हैं। shanaya और मेरी सिस्टर भी यहाँ पर आई हुई थी, जहाँ पर engagement हो रही है ना मेरी सिस्टर के इन-लॉज़ में, जिनके यहाँ engagement हो रही है, हम लोग वहाँ पर ही आए हैं डायरेक्ट। और shanaya के लिए वहाँ से जो हमने बैंगल्स ली थी और ये हाथ में बांधने वाले कड़े, तो मैंने वो उसको पहना दिए और उसे बहुत ज़्यादा उलझन हो रही थी। तो रात का टाइम हो गया, हम लोगों ने खाना वगैरह खा लिया और सब लोग यहाँ पे बच्चे तैयार हुए हुए थे। रात में ही फंक्शन था और उसके अगले दिन भी फंक्शन है। आप लोगों को इस व्लॉग में सब कुछ पता चल जाएगा। और shanaya जी रेडी हुई थी रात के वक्त, तो ये वाला ड्रेस हम लोग लेकर आए थे shanaya के लिए। बहुत ही ज़्यादा क्यूट लग रहा था इसे और बहुत माशाल्लाह प्यारी लग रही थी और सबकी फेवरेट है shanaya। हमारे यहाँ तो है ही, लेकिन अपने ददियाल में भी सबकी फेवरेट है। मेरी सिस्टर इसको लेकर बैठी हुई थी, तो मैंने बोला जाओ इसकी वीडियो बनवाओ, shanaya इतनी प्यारी लग रही है। तो मेरी सिस्टर गई और इसकी वीडियो बनवाने के लिए, और वो देखें कैसे बनवा रहे मज़े से दोनों। और shanaya को कैमरे का इतना पता है, वो फ़ौरन देख लेती है कैमरे में फ़ोटो निकालने के लिए। और ये shanaya की कज़न है बड़ी, चाचू की बेटी, और ये भी shanaya से बहुत ज़्यादा प्यार करती है। shanaya देखो कितनी क्यूट लग रही है और खुश होती है सबकी गोदी में जाकर। तो बस हम लोग सब रेडी हो गए थे और यहाँ पर रात में फंक्शन चल रहा था। जो दुल्हन के सामान होते हैं ना वो सारे दिखाए जाते हैं, फिर उसको घर देने जाते हैं। तो बस ये सारी रस्म हो रही थी यहाँ पर और साथ में डांस वगैरह हो रहा था, म्यूज़िक चल रही थी। तो मैं इसलिए ओरिजिनल वॉइस नहीं कर पाई, इसीलिए मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। और हमारी shanaya को आप लोग माशाल्लाह ज़रूर बोल दीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये मैं आपको बता रही थी ना, सामान दिखाया जाता है इस तरह से Gaon ki शादियों में। तो यहाँ पर जो भी ब्राइड का सामान होता है, जितने भी मेहमान आए हुए होते हैं उन सबको दिखाया जाता है और फिर उसके बाद दुल्हन के घर देने जाते हैं। तो बस ये नेक्स्ट डे हो गया है। रात को बहुत ज़्यादा लेट तक फंक्शन चला था, हम तो सो गए थे क्योंकि थकावट थी बहुत ज़्यादा रास्ते की। और ये नेक्स्ट डे है, shanaya अभी यहाँ पर उठ चुकी है, हम सब भी उठ गए थे, नाश्ता वगैरह हम लोगों ने कर लिया। और ज़्यादा मैं व्लॉग नहीं बना पा रही क्योंकि किसी और के घर पे आके व्लॉग बनाना थोड़ा अजीब सा लगता है, तो इसलिए कुछ कुछ मुझसे जो हो पा रहा है ना वो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और कोशिश कर रही हूँ कि आप लोग को भी ज़्यादा मज़ा आ सके, जैसे हम लोगों ने एंजॉय किया था engagement में, बहुत ज़्यादा मज़ा आया था। तो बस अभी दिन का वक्त था, सुबह का टाइम था और नीचे डांस वगैरह हो रहा था, बस वही सब लोग देख रहे थे ऊपर से। और ये फिर से हम लोग आ गए हैं रूम। तो आज है engagement का दिन। कल जो है वो फ़ंक्शन हुआ था घर पर और आज होगा engagement. तो बस हम लोग अभी यहाँ पर नाश्ता करके बैठे थे और फिर मेरी सिस्टर ने हमें लेके दी ये पापड़ी चाट। तो यहाँ पर गली में ये मिल रही थी तो उन्होंने बोला खानी है। और यहाँ पर इस रूम में हम लोग रह रहे थे और shanaya और उसकी मम्मा भी इधर ही थी। हम सब एक ही रूम में जो है वो रह रहे थे। यहाँ पर सामान पड़े हुए हमारे और कुछ मेरी सिस्टर के। तो बस ये थोड़ी सी मैंने पापड़ी खाई, भाभी खा रही हैं और मैंने खाई। और जी हम लोग रेडी हो चुके थे शाम के फ़ंक्शन के लिए, engagement के फ़ंक्शन के लिए। और मैंने ये ड्रेस पहना था, थोड़ा बहुत लुक आप लोगों के साथ शेयर किया। और यहाँ पर घर में लाइट्स भी लगी हुई थी, रात का टाइम था तो मैंने सोचा आपको दिखा दूँ। बस अब यहाँ पर हम सब रेडी हो चुके थे और गाड़ी बाहर ही खड़ी हुई थी। हम लोग सब जा रहे थे हॉल की तरफ क्योंकि engagement जो है वो शादी हॉल जो होते हैं ना उनमें थी। तो चलें चलते हैं हम सब और सब लोग रेडी हो चुके हैं और सब लोग प्यारे लग रहे थे और shanaya भी बहुत प्यारी लग रही है। मैं आपको हॉल में चल के दिखाती हूँ shanaya का लुक। अभी जो है वो हम लोग गाड़ी में बैठ चुके थे और ठंड रात के टाइम पर बहुत ज़्यादा हो जाती है, इसीलिए हम सबने ना शॉल वगैरह पहनी हुई थी ताकि सर्दी ना लगे। और यहाँ पर हम लोग पहुँच चुके हैं लॉन में। करीब ही था, बस पाँच दस मिनट में हम लोग पहुँच गए और अंदर चल के मैं आपको सब कुछ दिखाती हूँ। तो ये रही shanaya की लुक और shanaya माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही है। इसकी न्यू फ्रॉक इसकी दादी लेकर आई थी और इसने आज शूज़ भी पहने हुए हैं और बहुत ज़्यादा माशाल्लाह प्यारी लग रही है और इतना हंस रही थी ना। और ये इसके शूज़ भी बहुत ज़्यादा क्यूट लग रहे हैं। और देखे कैसे फ़ौरन वीडियो में देखने स्टार्ट हो गई और यहाँ पे इसने उल्टी कर दी थी क्योंकि shanaya को पता नहीं नज़र लग गई थी, पता नहीं क्या हुआ था, फिर ये ज़्यादा उल्टियाँ करने लग गई थी, इसकी तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई थी हॉल में। और ये shanaya की दोनों कज़न्स हैं जो यहाँ पे वीडियो बनवाने के लिए बैठी है, वो छोटी कज़न है और ये बड़ी कज़न है shanaya की, हेमा नाम है उसका। और यहाँ पर जो है वो फ़ोटोग्राफ्स लिए जा रहे थे <laughs> shanaya के साथ, उसके मामा पापा फ़ोटो निकलवा रहे थे और मेरी सिस्टर, भाभी, भाई सब लोग यहाँ पे बैठे हुए थे। स्टेज खाली था तो हमने सोचा चल के पिक्चर बना लेते, वीडियोस बना लेते, फिर ब्राइड और ग्रूम आ जाएंगे तो फिर ज़्यादा स्टेज भर जाता है, जगह भी नहीं मिलती किसी चीज़ की। तो इसलिए हम सबसे पहले यहाँ पर आकर फ़ोटो निकलवा रहे थे और shanaya की वीडियोस बना रहे थे। shanaya देखें माशाल्लाह कितना हैप्पी है। तो ये स्टेज की लुक है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये Gaon ki shaadi में भी बहुत ज़्यादा मज़ा आया था, मतलब कि engagement में वहाँ पर भी बहुत ज़्यादा अच्छा हॉल था, अरेंजमेंट थी बहुत ज़्यादा अच्छी और काफ़ी ज़्यादा लोग आए हुए थे।
तो ये था लॉन जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किया है और हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा एंजॉय किया, यहाँ पर पिक्चर्स बनाई और साउंड बहुत ज़्यादा तेज़ चल रहा था, इसलिए ओरिजिनल वॉइस नहीं कर पाई मैं। और shanaya देखें कैसे बैठी हुई है। तो अभी जो है वो ब्राइड और ग्रूम की एंट्री होने वाली थी, तो हम सब यहाँ पर खड़े हुए थे। रास्ते में जो फूल फेंकते हैं ना ऊपर से, वो वाली रस्म कर रहे थे सब लोग। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ थोड़ी सी क्लिप्स शेयर कर दूँ जितनी मुझसे पॉसिबल हो पा रही हैं। और यहाँ पर फिर फायरवर्क्स हो रहे थे, ये ऊपर से थोड़े से मैं आपको दिखा रही हूँ क्योंकि अंधेरा था, इतना ज़्यादा पता नहीं चल रहा। तो ये हॉल है और वहाँ से देखें ब्राइड और ग्रूम की एंट्री हो रही है। तो अभी ब्राइड और ग्रूम की एंट्री हो रही है, आप लोग वो देखें। और ढोल भी साथ में बज रहा था। और फ्रेंड्स अभी engagement हो चुकी थी, स्टेज पे रस्में वगैरह चल रही थी, बहुत ज़्यादा क्राउड था, इसलिए आगे जाके रिकॉर्ड नहीं कर पाई मैं कुछ भी। उसके बाद इन्होंने खाना खोल दिया था और खाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। इसमें स्पेशल डिशेस थी, जैसे कि ये बे बोलते हैं ऐसे, और ये अचारी बे बने हुए थे, बहुत ही ज़्यादा मज़े के थे। और गांव की शादी में ये रेसिपी ज़रूर बनती है और इसे सब लोग पसंद करते हैं। तो यहाँ पर बस हम लोग खाना खा रहे थे। ये था मेरा आज का व्लॉग। I hope आप सबको पसंद आया होगा। मिल लूँगी आप सबसे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching.